खबर मिर्जापूर से हैं जियोती पत्नी रामा उम्र करीब 60 वर्ष सीला पत्नी पतालू उम्र करीब 45 वर्ष सनी पुत्र नान्हक उम्र करीब 19 वर्ष नावचालक वबलू पुत्र तोडन उम्र करीब 20 वर्ष नावचालक पायल पुत्र संतोस उम्र करीब 15 वर्ष श्रया पुत्री नंदन उम्र पुलिस अधिचक मिर्जापूर सहीत अन्य प्रशासनिक वा पुलिस बलके अधिकारी वकरमचारीगर मौजूत रहे मिर्जापूर से सतेंद्र विश्यकर्मा की रिपोर्ट बिधायग जी यहां पे एक नाव डूबी हुई है उसके बारे में क्या कहना आपका मुझे टतकाल सुबह लोग यहां के बताए कि ऐसे सी घटना हो गया है मैं तत्काल जिला पुलिस सधिचक को मैंने बताया कि घटना हुआ है और बिधायगी मैं तत्काल वहां गोटा खोर और खोर से भेज रहे हैं और उनसे बात किये फिन मैं जिला धिकारी से सीमो से बात किये सिटी में स्ट्रेट से बात किये फिन हम यहां आ रहे थे तो देखे राहते में लोग थे और ले गए हास्पिटल में पुरा बेफ्था करा कर पुनफ हम यहां मोके पर आये हैं अब इस्थिती सब ठीक है 18 लोग थे 18-18 लोग निकाल लिये गए जिसके ओजर से मा का किरपा था कि कुछ घटना नहीं हुआ और लोगों से हमारा यही संदेश है कि जादे लोग नव बैठें और माजी लोग भी लिमिट से दस अगर हैं तो उसको नव ही बैठाएं क्योंकि जान बहुत किम्ती है और परभू का मा का ही किरपा था जो कि सभी के सभी लोग बच गए कि जिसर एक नाव पलटी हुई है क्या मामला है यह कुछ लोग मटर तोड़ने के लिए गंगा के उस पार जाते थे और लोकल नाव जो है उसको यूज करते थे तो वह नाव डूब गई और उसमें 17-18 लोग जो सवार बताय जा रहे थे तो जो लोकल लोगों के दोरा बता लिया गया है 12 जो लोग वह अस्पताल में है और 5-6 लोगों का वह इस्थानी लोग जो बता रहे हैं कि घर पे चले गए हैं तो मैंने टीम लगा दिए उनको भी ट्रेस कराने के लिए उन पांचों की पूष्टी करा लेंगे और इनका जो इलाज है वह निशूल के लाज अभी क्या कनिचनल साज लोग निकले गए हैं जो भी लोग निकाले गए हैं सबीकी कंडिशन ठीक है एक के वाल ऑक्सिजन है और हलका सा बीपी बढ़ा बाकी सा भी नॉर्मल है किसी को वह दिक्कत नहीं है